This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes only. Trading in any form involves risk. So before everything you do, analyze your financials and then decide. We are not responsible for your any kind of losses. 18 plus only. यह चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। इस चैनल द्वारा प्रदान किए जाने वाले सभी विषय केवल शैक्षिक उद्देश्य के लिए है। Trading करने के लिए आपकी उम्र कम से कम 18 वर्ष से ऊपर होनी चाहिए। किसी भी रूप में व्यापार में जोखिम शामिल है, इसलिए आप जो कुछ भी करते हैं उससे पहले अपने वित्तीय विश्लेषण का विश्लेषण करें और फिर तय करें। हम किसी भी तरह से नुकसान के लिए जिम्मेदार नहीं है।
Take your, take your
फ्रेंड्स अभी आप टाइम देख सकते हैं 5:58 पीएम और यहाँ पे आप चार्ट देख सकते हैं यूएसडी CAD 70% रिटर्न है और हंड्रेड डॉलर्स की अमाउंट सेलेक्टेड है। ड्यूरेशन है वन मिनट और आप अगर इसको जूम आउट और जूम इन करके देखें तो कुछ इस तरीके का ट्रेंड है। अब जो टाइम है इसको हम कर देते हैं दो मिनट और ट्रेड हम लेने वाले डाउनवर्ड डायरेक्शन पे। और हम ट्रेड कैसे लेने वाले हैं, देखो अभी ये कैंडल एक्सपायर होते ही हम नेक्स्ट कैंडल पे ट्रेड लेंगे। ट्रेड जो है मैंने प्लेस कर दी है हंड्रेड डॉलर्स की डाउनवर्ड डायरेक्शन में। और क्यों प्लेस की ये मैं आपको बता देता हूँ, रीजन इसके पीछे क्या है। तो आज है import export price index, Canadian CPI भी है, मतलब आज मिक्स्ड है। तो ये दो दिन इवेंट है आज और टोटल मिला के इंपैक्ट जो है, देखोगे अभी हमारे पास कम समय बाकी है और फ्लक्चुएशंस बहुत दिख रहे हैं आपको कैंडल्स में, बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशंस दिख रहे हैं रेड एंड ग्रीन के बीच में, और बहुत लंबे लंबे शेडोज आपको देखने को मिल रहे हैं, बॉडी बहुत स्मॉल देखने को मिल रही है। तो आज ये इंपैक्ट है, ये कवर कर रहा हूँ। लास्ट टाइम काफी अच्छा इंपैक्ट पड़ा था, बहुत गहरा इंपैक्ट पड़ा था। डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड लेने का मेरा जो रीजन है, अभी आप देख सकते हैं मार्केट एकदम से डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा चुका है और बहुत ही बड़ी कैंडल, जैसा कि आप एनएफपी में देख सकते हैं उस प्रकार की कैंडल यहाँ पे आपको देखने को मिली है। बहुत ही बड़ी इंपैक्ट यहाँ पे देखने को मिला है। मेरा ट्रेड लेने के पीछे जो रीजन था वो सिंपल था, यूक्रेन और रशिया का जो वॉर है उसके सिनेरियो के बाद ज़्यादातर जो इम्पैक्ट्स मैंने नोटिस किए हैं वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में ही देखने को मिला है। तो दैट्स वाई. और लास्ट अगर इंपैक्ट की बात करें, अगर मैं देखो जूम आउट करके आपको दिखाता हूँ, तो अगर लास्ट देख कितनी बड़ी कैंडल यहाँ पे बनी है। लास्ट इंपैक्ट की भी अगर बात करते हैं, सी, ये कैनेडियन सीपीआई और प्राइस इंडेक्स की बात करते हैं, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट, तो ये भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपको देखने को मिला था। तो that's why this is this this is the reason कि ये मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन में लिया। कैंडल की एक्सपायरी में काफी कम टाइम बाकी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रेड जो है वो फिनिश हो चुकी है और प्रॉफिट में भी क्लोज हो चुकी है। जस्ट हंड्रेड डॉलर्स की ट्रेड मैंने प्लेस करी थी क्योंकि मैं श्योर नहीं था अबाउट द डायरेक्शन, क्योंकि लास्ट टाइम इंपैक्ट जरूर गिरा था। अब ऑफकोर्स ये जो पोटेंशियल लिस्ट में हमारे टॉप पे आता है import export price index, but यहाँ पे सीन क्या है, मैंने पहले इन्फॉर्मेशन इसकी आपको दे भी दी थी। आप लाइव स्ट्रीम अगर आपने ज्वाइन किया होगा, लाइव स्ट्रीम के मैंने लाइव स्ट्रीम के अंदर मैंने आपको बताया था कि आज के दिन ये इंपैक्ट है, अगर आपने नोटिस किया होगा तो आपने ट्रेड किया होगी, लेकिन एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन डायरेक्शन मैंने आपको वहां पे नहीं मेंशन की थी। ट्रेड यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप ट्रेड देख सकते हैं।
यूएसडी CAD ये जो पर्टिकुलर ट्रेड है इसका रिजल्ट ये रहा, ठीक है। तो हुआ क्या, बेसिकली इंफॉर्मेशन मैंने दे दी थी, अगर आपने यूज़ की हो, आपने ट्रेड की हो, प्रॉफिट किया हो, बहुत अच्छी बात है। ये इन्फॉर्मेशन बहुत काम आती है जिनकी हेल्प से आप मार्केट वॉलेटिलिटी के साथ ट्रेड कर सकते हैं। करेंसी पेयर भी वॉलेटाइल होते हैं, इनके साथ भी ट्रेड करना बहुत ईजी होता है। कहने का मतलब है आप डायरेक्शन अगर प्रिडिक्ट कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। एनएफपी जैसा इंपैक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिला लास्ट दो बार से, ये हमारे टॉप लिस्ट में आ रहा है, नंबर वन पे आ रहा है। इसके बाद भी देखेंगे मार्केट तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में ही है। चलिए आ, कैसी लगी वीडियो और जो इंपैक्ट इन्फॉर्मेशन थी उसका यूज करके आपने कितना प्रॉफिट किया जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और कोई सजेशन है आपका चैनल से रिगार्डिंग फीडबैक है वो भी जरूर शेयर कीजिएगा। लाइक करना ही है और शेयर करना ताकि ये इन्फॉर्मेशन जो इवेंट्स हैं इनकी इन्फॉर्मेशन सभी लोगों तक पहुंचे। चलिए मुलाकात करते हैं और एक्साइटिंग वीडियोस के साथ। Stay tuned, keep watching and thank you so much for watching this video till the end.